हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। हम लोग Bihar S T T computer science preparation कर रहे हैं। हम लोग लास्ट दो मंथ से हर टॉपिक क्वेश्चन हम लोगों ने कवर किया है और अब हम लोग mock test दे रहे हैं इसका। इसमें आपको सौ क्वेश्चन रहेंगे। मैं पहले mock test वन लेकर आ चुका हूँ, ये मेरा mock test टू है। आपको मैं, अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे तो आपको एक मिलेगा playlist मैं बनाया हुआ हूँ, उसमें मॉडल क्वेश्चन है और mock test है। मतलब कि जो मैंने एक साल पहले 2019 के लिए तैयारी करवाया था, उसके लिए मैंने बहुत सारा मॉडल क्वेश्चन रखा था जो कि हिंदी में लिखा हुआ था। तो वो क्वेश्चन और ये क्वेश्चन मैं सब कुछ उसमें डाल चुका हूँ। तो आप वहाँ जाएंगे तो आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक साथ मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप एक टेस्ट दे रहे हैं तो पहले एक काम करें, पहले मेरे वीडियो को पॉज करें और एक से लेकर सौ क्वेश्चन लिख दें, क्योंकि कुछ क्वेश्चन गलत होगा, कुछ क्वेश्चन सही होगा आपका। आप खुद को टेस्ट करें आपको कितना नंबर आ रहा है एक से लेकर सौ के बीच में, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन से। और इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा और मेरे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा। अगर वहाँ से आपको नहीं मिले तो आप टेलीग्राम पे जाएँ और जाकर सर्च करें computer education world. आप सर्च करेंगे तो अपना वहाँ आपको मेरा चैनल मिल जाएगा और वहाँ से उसके अंदर जाकर आप मेरा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप देखते हैं question number one, which part of S RAM help to store data. आपका किस, आपको किस पार्ट में हम लोग एस रैम का डेटा स्टोर कर सकते हैं। Option number A flip flop, option number B transistor, option number C both A and B, option number D capacitor. आपका एस रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? स्टैटिक रैम होता है। तो स्टैटिक के लिए हम लोग ट्रांजिस्टर में और उसके अलावा फ्लिप फ्लॉप में हम लोग डेटा को स्टोर कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर रहता, यहाँ पर अगर इस टाइम के बदले डी रैम रहता तब इसका आंसर होता कैपेसिटर और कुछ और होता। तो इसका मैं मान लेता हूँ वन का आपको हो जाएगा सी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं हम लोग। दो क्या कह रहा है आपका, in which of the following gates the output is one if and only if at least one input is one. आपका ऐसा कौन सा गेट है जिसमें आपका सारा का सारा आउटपुट वन आएगा अगर हम सिंगल इनपुट वन देंगे तो। चार ऑप्शन है, not gate, option B AND gate, option C OR gate या ऑप्शन डी नैंड गेट। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, टू का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आपका जो ऑर गेट होता है ना, ऑर गेट, ये हम लिखते हैं, मान लीजिए ऑर गेट है तो हम लिखते हैं ए प्लस बी लिखते हैं। मतलब क्या, अगर ए प्लस बी में आपका एक इनपुट पे आपका अगर वन होगा तो आउटपुट जो सी आता है वो आपका वन ही रहेगा। मैं कल या परसों आपका इसके लिए अलग से आपका वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करूंगा आपका डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। जितना भी गेट, गेट रहेगा आपका, आपका one S complement, two S complement, conversion रहेगा, मैं सब उसमें आपको डीपली बताऊंगा, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं हम लोग। W W W is based on which model. आपका जो होता है वर्ल्ड वाइड वेब, ये किस मॉडल बेस्ड है। Option number A local server, option B client server, option number C three tier या option number D none of these. देखिए आपको जो वर्ल्ड वाइड वेब है ना वो काम करता है आपको क्लाइंट सर्वर मॉडल के, इसीलिए आपको थ्री का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अब देखते हैं हम लोग question number four, the faster the frames are displays. अगर आपका जो फ्रेम है वो अगर फास्ट डिस्प्ले होगा तब उसके बदले क्या होगा? Option number A the rougher the video appear, option number B the smoother the video appear, option number C it gets blurry, option number D none of the mention. देखिए फ्रेम क्या होता है, आपको जो वीडियो बनता है ना, वीडियो का हम तोड़ देंगे हिस्से में तो combination of frame is called video, ये आपको होता है। तो अगर फिर आपको फ्रेम अगर फास्ट मूव करेगा, इसका मतलब ये है कि आपका जो वीडियो है वो काफ़ी स्मूथ अपीयर होगा। तो आपको फोर का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आज का पाँच देखते हैं। Which part of D RAM helps to store data. अगर आप डी रैम के स्टोर कर रहे डेटा को तो डी रैम का कौन से पार्ट में डेटा स्टोर सेव होता है? Option number A M O S MOS, option number B capacitor, option number C both A and B, option number D resistor. देखिए आपका डी रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? डायनामिक रैम। डायनामिक रैम मतलब कि आपको हर कुछ सेकंड पे आपको रिफ्रेश होगा। डायनामिक रैम आपको बार बार रिफ्रेश भी होता है। तो आपको जो मॉस होता है मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर और कैपेसिटर दोनों को दोनों हर कुछ टाइम पे रिफ्रेश होता है। तो इसीलिए इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि डी रैम में आपका कैपेसिटर के अंदर भी और मॉस के अंदर भी डेटा को स्टोर करते हैं। तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः, the development of dash is the key step to solve a problem. किस चीज़ का डेवलपमेंट करने से हम लोग प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं? Option number A instruction, option number B program, option number C structure, या ऑप्शन नंबर डी एल्गोरिदम। देखिए सिक्स का हो जाएगा option number D algorithm. Algorithm क्यों होगा? क्योंकि मेरे पास कुछ प्रॉब्लम रहता है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग सीधे कोड स्टार्ट नहीं करते हैं, हमें पहले चेक करते हैं कि इस प्रॉब्लम का ऑप्टिमल सॉल्यूशन क्या होगा, और ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालने के लिए हम लोग को पहले क्या करना पड़ता है, पहले हम लोग को एल्गोरिदम बनाना पड़ता है किसी भी प्रोजेक्ट का, ठीक है। तो सिक्स हो जाएगा, डी हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। In which logic gate the output is complement of input. आपका ऐसा कौन सा लॉजिक गेट है जिसके अंदर आप जो इनपुट देंगे आपको आउटपुट रहेगा वो दोनों कम्प्लीमेंट होगा, मतलब कि इनपुट वन देंगे आउटपुट आएगा जीरो, इनपुट देंगे जीरो तो आपका आउटपुट आएगा वन। तो option number A not gate, option number B and gate, option number C or gate, या option number D XOR gate. देखिए आपका जो होता है नॉट गेट, नॉट गेट का ये प्रॉपर्टी है कि जो इनपुट देंगे आउटपुट उसका उल्टा आएगा। तो सेवन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं हम लोग। A set of process is deadlock if, हम लोग किस सेट ऑफ प्रोसेस को डेडलॉक कहते हैं? Option number A if each process is blocked and will remain so forever. Option number B When if each process is terminated, option number C if all process are trying to kill each other, option number D none of the mention. देखिए आपका डेडलॉक कंडीशन कब होता है? मान लीजिए आपके पास दो इंसान है, एक इंसान ए है, एक इंसान बी है, ठीक है। ए इंसानों को इस काम को कंप्लीट करने के लिए जो सामान, जो रिसोर्स बी के पास है वो चाहिए, ठीक है। और जो बी को काम कंप्लीट करना है उसका रिसोर्स ए के पार्ट ए के पास है, मतलब कि बी का बी को जो सामान चाहिए वो आपका ए के पास पास है और जो ए को सामान चाहिए वो बी के पास है। ए बोलते हम सामान आपको तभी देंगे जब मेरा काम पूरा हो जाएगा, और बी बोलते हम सामान तभी देंगे जब मेरा काम पूरा हो जाएगा। इस कंडीशन में किसी काम पूरा नहीं होता है, क्योंकि ए को काम पूरा करने के लिए बी को चाहिए ही चाहिए बी का रिसोर्स, और बी को अपना काम पूरा करने के लिए ए का रिसोर्स चाहिए। तो इसलिए क्या होता है, ये पूरा कंडीशन है ना एक इनफाइनाइट ब्लॉक में चेंज हो जाता है और वो उसका सॉल्यूशन कभी निकल नहीं पाता है। तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है each process is blocked and will remain so forever, मतलब क्या है आपका जितने भी प्रोसेस है वो ब्लॉक हो जाता है, क्योंकि उस उस प्रोसेस को आपको रिसोर्स मिलता ही नहीं है, रिसोर्स मिलता ही नहीं तो हमेशा के लिए अपना ब्लॉक हो जाता है। तो आपको एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Which of the following is a container? Option number A select tag, option number B body, option number C input, option number D both A and B. अब कंटेनर टैग क्या होता है? ऐसा टैग जो ओपन होता है और जो क्लोज होता है उसको हम कहते हैं कंटेनर टैग। तो आपका सिलेक्ट आपका टैग है, आपका बॉडी टैग है, ये दोनों दोनों क्या होता है, ओपन भी होता है और क्लोज भी होता है। इसीलिए नाइन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। आप इनपुट टैग है, बी आर टैग है, एच आर टैग है, बी टैग है, ये सब क्या है, ये सब आपका नॉन कंटेनर टैग है, वो ओपन क्लोज नहीं होता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं हम लोग। ए एस पी कोड is, आपका ए एस पी जो कोड होता है एक्टिव सर्वर पेज, वो क्या होता है? Option number A is a client side executable code, option number B is a server side executable code, option number C is a world wide web executable code, या option number D all of the above. आपका जो एस पी होता है ना उसको हम लोग कहते हैं सर्वर साइड, क्योंकि उसका जो कोड होता है वो क्लाइंट साइड पे एग्जीक्यूट नहीं करता है, वो सर्वर साइड पे एग्जीक्यूट करता है, इसीलिए उसको कहते हैं हम लोग S P is a server side executable code. S P का फुल फॉर्म ही होता है आपका एक्टिव सर्वर पेज, मतलब कि जो काम आपका सर्वर पे हो रहा है। तो दस का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। M I C R stand for, आपको बताना है कि एम आई सी आर का फुल फॉर्म क्या होता है। Option number A magnetic ink character reader, option number B magnetic ink character register, option number B magnetic ink code reader, या option number D magnetic ink character recognition. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन आपका एम आई सी आर का फुल फॉर्म मैंने बहुत सारे एग्जाम में देखा है क्वेश्चन पूछते हुए। तो एम आई सी आर का फुल फॉर्म होता है आपका मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। तो ग्यारह का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बारह, which of the following is a system software. आपका इन सब में से सिस्टम सॉफ्टवेयर कौन सा है? Option number A operating system, option number B application system, option number C Android, option number D both A and B. देखिए आपका जो होता है ना सिस्टम सॉफ्टवेयर, उसका मतलब क्या है? मतलब ये है कि वो आपका ओएस है, आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को ही हम लोग कहते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर। और आपका जो एंड्रॉयड है ना, एंड्रॉयड एक तरह का ओएस ही है, इसीलिए इसका हो जाएगा बोथ ए एंड सी, क्योंकि क्या है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका क्या है ओएस ही है और आपका ओएस एंड्रॉयड है, तो इसका हो जाएगा बोथ ए एंड सी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, which of the following data structure is not a linear data structure. इन सब में से कौन सा डेटा स्ट्रक्चर लीनियर नहीं है? Option number A stack, option number B link list, option number C array, option number D none of these. देखिए तेरह सा क्वेश्चन सोचिए, बताइए इसका आंसर क्या होगा। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि आपका जो स्टैक होता है, जो लिंक लिस्ट होता है, जो एरे होता है, जो क्यू होता है, वो सब का सब लीनियर है। इनमें से कोई ऐसा ऑप्शन ऐसा है ही नहीं जो कि नॉन लीनियर है। नॉन लीनियर क्या हो जाएगा आपको हो जाएगा ट्री, आपको हो जाएगा ग्राफ, वो सब होता है नॉन लीनियर। लेकिन स्टैक, लिंक लिस्ट, क्यू, ये सब क्या है, सब आपका, आपका लीनियर है, इसीलिए आपको तेरह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, which of the following is a vision of what internet will become tomorrow. इन सब में से कौन सा है विजन है इंटरनेट का कि आपका इंटरनेट कल क्या बन जाएगा? Option number A ARPANET, option number B circuit switching, option number C inter space, या ऑप्शन नंबर डी इंटरनेट। आपका जो फ्यूचर ऑफ इंटरनेट है ना, उसको हम लोग कहते हैं इंटर स्पेस कहते हैं। क्या कहते हैं हम लोग? इंटर स्पेस। ये क्या है? ये एक तरह का हम लोग का थिंकिंग है कि आने वाले टाइम पे एक यूज़र, मान लीजिए हम लोग एक टाइम पे बात करते हैं तो एक टाइम पे एक ही से बात कर सकते हैं, लेकिन देखिए आपका इंटरनेट क्या होता है? इंटरनेट मतलब क्या होता है? कनेक्शन होता है। लेकिन हम लोग आज कनेक्शन वीक है, हम लोग यहाँ बैठ के तुरंत हर लोग से हर चीज़ बात नहीं कर सकते हैं। लेकिन आने वाले टाइम पे क्या होगा ना कि हम लोग विद इन ए सेकंड हम लोग जहाँ से जाएंगे वहाँ बात करेंगे, जिस जगह चाहें कम्युनिकेशन करना उस जगह कम्युनिकेशन करेंगे। हम लोग कम्युनिकेशन करने में कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा, जितना चाहेंगे उतना डेटा को रिट्रीव करेंगे, डेटा को अपलोड करेंगे, तो उसको कहते हैं हम लोग इंटर स्पेस कहते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं हम लोग। The number of tuples in D B M is known as. आपको नंबर ऑफ टपल्स डी बी एम में जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A degree, option number B cardinality, option number C keys, या ऑप्शन नंबर डी इंस्टेंस। तो पंद्रह का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नंबर ऑफ टपल्स को क्या कहते हैं हम लोग? कार्डिनलिटी कहते हैं। और नंबर ऑफ एट्रीब्यूट क्या कहते हैं? उसको हम डिग्री कहेंगे। अब याद रखना है, एट्रीब्यूट कहेंगे डिग्री, टपल्स को कहेंगे कार्डिनलिटी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, Which of the following is a set of input device, इन सब में से कौन है जो कि इनपुट डिवाइस का सेट है? Option number A mouse keyboard monitor, option number B plotter keyboard mouse, option number C keyboard mouse scanner, या option number D printer monitor speaker. देखिए आपका जो ऑप्शन नंबर सी है ना, कीबोर्ड है, माउस है, आपका स्कैनर है। स्कैनर क्या करते हैं हम लोग, हम लोग वो भी हम लोग स्कैन करते हैं, इनपुट डिवाइस है। तो 16 का आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, तीनों का तीनों आपका इनपुट डिवाइस का ही कलेक्शन है, एक सेट है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। A S P was first release by which company? आपका जो ए एस पी है एक्टिव सर्वर पेज, वो फर्स्ट टाइम किस कंपनी ने उसको बनाया था? ऑप्शन नंबर ए गूगल ने, ऑप्शन नंबर बी माइक्रोसॉफ्ट ने, ऑप्शन नंबर सी फेसबुक ने, या ऑप्शन नंबर डी एप्पल ने। आपका जो एस पी है ना, उसको बनाने का जो वो कहते हैं एस पी बनाया था आपको माइक्रोसॉफ्ट ने। सत्रह का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अठारह। D T tag is design to fit a single line of our web page, but D D tag will accept a. आपका जो होता है डी टी टैग वो क्या करता है, वो एक सिंगल लाइन को अपने अंदर एक्सेप्ट कर सकता है, लेकिन जो डी डी होता है वो क्या एक्सेप्ट कर सकता है? Option number A line of text, option number B full paragraph, option number C word, या ऑप्शन नंबर डी रिक्वेस्ट। देखिए आपका जो होता है डी टी टैग मतलब क्या, डिस्क्रिप्टिव टैग जो होता है वो एक सिंगल लाइन को अपने अंदर एक्सेप्ट कर सकता है, लेकिन जो होता है डिस्क्रिप्टिव डेटा टैग होता है ना, वो अपने अंदर एक फुल पैराग्राफ को एक्सेप्ट कर सकता है। तो इसका आपको हो जाएगा option number B full paragraph. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। Bluetooth is an example of what? आपका जो होता है ब्लूटूथ ये किसका एग्जाम्पल है? ऑप्शन नंबर ए पैन मतलब कि personal area network, option number B LAN मतलब कि local area network, option number C VPN virtual private network, या option number D world wide web. आया ब्लूटूथ हो गया, जेंडर था, शरीर था, आपका जो एम आई शेयर है, वो सब क्या है, वो सब आपका पर्सनल नेटवर्क है, मतलब उसको कहते हैं हम लोग पर्सनल एरिया नेटवर्क। एक वक्त था जब ब्लूटूथ की हेल्प से लोग मूवी भेजा करते थे, पर अब तो वो ज़माना चला गया है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20। A process having multiple thread of control implies. अगर एक प्रोसेस के अंदर मल्टीपल थ्रेड ऑफ कंट्रोल है तो उसका मतलब क्या होता है? Option number A more than one task at a time, option number B only one task at a time but much faster, option number C only one thread per process to use, option number D all of the above. देखिए आपका जो होता है थ्रेड, थ्रेड क्या करता है, थ्रेड आपका एक ही टाइम पे बहुत सारे टास्क को कंट्रोल कर सकता है, एग्जीक्यूट भी कर सकता है, इसीलिए इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बीस का ए हो जाएगा।
अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। The arithmetic operations addition, subtraction, multiplication and division perform on the binary number is called. मतलब क्या कह रहा है, आपका ऐसा अर्थमेटिक ऑपरेशन जिसमें आपका एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, मल्टीप्लिकेशन हो, डिवीजन हो, उन सबको हम लोग बाइनरी नंबर में क्या कहते हैं? Option number A binary system, option number B binary arithmetic, option number C binary calculation या option number D binary method. देखिए 21 का आपको ऑप्शन नंबर बी, वो सब क्या कहते हैं हम लोग, बाइनरी अर्थमेटिक कहते हैं। ठीक है, अर्थमेटिक मतलब हो गया मल्टीप्लिकेशन डिवीजन हो गया, और वो बाइनरी में हो रहा है मतलब क्या, वो बाइनरी अर्थमेटिक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22, which of the following data structure can not store the non homogeneous data element. इन सब में से कौन सा आपको डेटा स्ट्रक्चर है जो कि स्टोर नहीं कर सकता है नॉन होमोजीनियस डेटा को। ठीक है, option number A array, option number B stack, option number C pointer या ऑप्शन नंबर डी रिकॉर्ड। देखिए आपका जो एरे एलिमेंट है ना, एरे एलिमेंट मतलब क्या होता है, एरे एलिमेंट के अंदर सिर्फ और सिर्फ same type of data type enter कर सकता है। मतलब क्या है, आपका जो एरे है वो नॉन होमोजीनियस होने के लिए सकता है, वो सिर्फ और सिर्फ अपने अंदर होमोजीनियस डेटा एलिमेंट को एक्सेप्ट कर सकता है। इसका आपको जगह बाईस का है, बाकी स्टैक है, पॉइंटर है, रिकॉर्ड है, वो सब क्या है, वो सब आपका नॉन होमोजीनियस है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस, बैंडविड्थ रिफर्स टू, आपका बैंडविड्थ क्या होता है? Option number A the cost of the cable, number C लिखा गया है। Option number B able to required to implement a WAN the cost of cable required to implement a LAN. Option number C the amount of information a peer to peer network can share. या option number D the amount of information a communication medium can transfer in a given amount of time. देखिए आपका बैंडविड्थ क्या होता है, बैंडविड्थ मतलब ये होता है ना कि आप कितना इंटरनेट को एक खास टाइम पे यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि आपका जो मीडियम कम्युनिकेशन हो रहा है वो कितना तेज़ हो रहा है। इसका आपको जो option number D the amount of information a communication medium can transfer in a given amount of time, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तेईस का। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, which of the following is a not a primitive data type. इन सब में से कौन सा आपको है डेटा टाइप जो कि प्रिमिटिव नहीं है? Option number A byte, option number B string, option number C integer या ऑप्शन नंबर डी फ्लोट। देखिए आपका जो स्ट्रिंग है ना वो नॉन प्रिमिटिव है, बाकी आप बाइट हो गया, इंटीजर, फ्लोट, कैरेक्टर, ये सब आपका प्रिमिटिव है, इसीलिए आपको चौबीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखते हैं, a large capital letter at beginning of document is called. अगर जो हम लोग डॉक्यूमेंट पढ़ते हैं, पेपर पढ़ते हैं, तो देखते हैं ना पहले बहुत सारा बड़ा वर्ड लिखा रहता है, कैपिटल लेटर लिखा रहता है, मान लीजिए दाल लिखा हुआ डी टी पड़ा रहेगा, एच ई स्मॉल स्मॉल लिखा रहेगा, उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A macros, option number B drop cap, option number C thesaurus, option number D indent. हम लोग उसको कहते हैं ड्रॉप कैप। एक बहुत बड़ा मान लीजिए लिखा हुआ है आपका दा लिखा हुआ है, दा लिखा रहेगा तो टी बहुत बड़ा लिखा रहेगा और बाकी जो एच ई रहेगा ना वो आपको स्मॉल लिखा रहेगा। इसी बड़े कैपिटल को हम लोग इसको हम लोग कहते हैं इसको हम क्या कहते हैं, हम लोग ड्रॉप कैप कहते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस, shortcut key to justify the paragraph alignment in Microsoft Word. आपको पैराग्राफ अलाइनमेंट मतलब क्या होता है? मान लीजिए बहुत सारा पैराग्राफ लिखे, पहले एक वर्ड लिखें, अब मान लीजिए पूरा पेज यहाँ से पेज आपका, ठीक है, पहला वर्ड इतना लिखें, फिर आप वर्ड इतना लिख दिए, फिर आप वर्ड इतने ही लिखे, फिर आप वर्ड इतने ही लिखें, ठीक है, तो आपका जो लिखा हुआ है ना वो आगे पीछे है। अगर हम लोग अलाइन कर देंगे ना इसको, आपका सारा का सारा इक्वल रहेगा। मान लीजिए सब, सब आपका इत-, इतना ही में आ जाएगा। इसको कहते हैं हम लोग जस्टिफाई करना, ठीक है, किसको, आपके पेज को। तो इस, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, control plus J. Control plus J करने, क्लिक करने से हम लोग क्या होगा, आपका पैराग्राफ है वो, वो आपका अलाइनमेंट उसका जस्टिफाई हो जाएगा, मतलब कि वो आपको हिसाब का सब एक ही रो में आपको साफ साफ दिखेगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, stack can be represented as. आप स्टैक को किस तरह से यूज कर सकते हैं? Option number A array, option number B link list, option number C both A and B, या ऑप्शन नंबर डी क्यू। देखिए इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि आपका जो स्टैक होता है ना, स्टैक को एज एन एरे यूज़ कर सकते हैं हम लोग और एज एन लिंक लिस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए इसका हो जाएगा option number C both A and B, लेकिन इसको एज ए क्यू यूज़ नहीं कर सकते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं हम लोग। Dash can appear anywhere in the Java program. इन सब में से कौन है जो आपको जावा प्रोग्राम में कहीं भी अपीयर हो सकता है? Option number A definition, option number B declaration, option number C package, या ऑप्शन नंबर डी डिटरमाइन। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी डिक्लेरेशन। देखिए हम लोग लिखते हैं ना इंट आई कैरेक्टर एस, वो सब क्या है, वो सब आपका डिक्लेरेशन है, वो हम जहाँ भी चाहे वहाँ कर सकते हैं, लेकिन हम पैकेज को इंपोर्ट स्टार्टिंग में करेंगे, डिफाइन हम स्टार्टिंग में ही करेंगे, ठीक है, मतलब डिक्लेरेशन को हम जहाँ चाहेंगे वहाँ लिख सकते हैं। अब देखते हैं हम question number twenty nine, which of the following is the default scripting language in active server page. आपका डिफ़ॉल्ट कौन सा लैंग्वेज होता है एएसपी के अंदर? Option number B JavaScript, option number B PHP, option number C HTML, या option number D VB script. आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट यूज़ करते हैं हम लोग एएसपी के अंदर, वो यूज़ करते हैं हम लोग वीबी स्क्रिप्ट को, मतलब कि वर्चुअल बेसिक स्क्रिप्ट को एएसपी में हम लोग यूज़ करते हैं। इसका हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस, correct H T M L to left align the content inside a table is called. अगर हम लोग चाहते हैं जो कंटेंट लिखे हुए हैं उसको लेफ्ट में अलाइन करना, तो इन सब में से कौन सा आपको सिंटेक्स सही रहेगा? Option number A, B, C या डी। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी, मतलब क्या है, लिखेंगे टी डी, फिर टी डी में क्या लिखेंगे, अलाइन करना है, कहाँ करना है, हमको लेफ्ट करना है, तो ये आपका राइट सिंटेक्स है, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। Shortcut keys to indent the paragraph of Microsoft Word. हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर क्या किस आपको कौन सा आपका शॉर्टकट की है जिसकी हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, पैराग्राफ को इंडेंट कर सकते हैं। Option number A control plus M, option number B control plus N, option number C control plus K, या option number D control plus F. इसका आपको हो जाएगा option number A control plus M. ठीक है, आपके इसका मतलब क्या होता है इंडेंट द पैराग्राफ. मान लीजिए हम लोग कोई पैराग्राफ लिख रहे हैं तो हम लोग चाहते हैं कि पैराग्राफ के लिए हम लोग इतना स्पेस छोड़ दें। हम लोग लिखते हैं यहाँ से हैं, लेकिन चाहते हैं हम लोग इतना स्पेस छोड़ दें, तो स्पेस छोड़ने के लिए हम लिखते हैं कंट्रोल प्लस एम करेंगे ना तो आपका स्पेस छूट जाएगा, मतलब पैराग्राफ को हम लोग थोड़ा सा आगे से लिख सकते हैं। मान लीजिए कि हम लोग लिखते कहाँ से हैं, लिखते हम लोग यहाँ से हैं, लेकिन पैराग्राफ लिखेंगे तो यहाँ से लिखेंगे और फिर हम लोग यहाँ से लिखना चाहते हैं, इसको कहते हैं हम लोग इंडेंट करना पैराग्राफ को। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखते हैं। ये क्या कह रहा है आपका, shortcut keys to hanging indent in Microsoft Word. Option number A control plus L, option number B control plus T, option number C control plus J, या option number D control plus F. देखिए हैंगिंग इंडेंट मतलब क्या होता है ना कि पहला लाइन छोड़ के, मान लीजिए मान लीजिए बहुत सारा लाइन लिखे हुए हैं, मान लीजिए हम लोग बहुत सारा लाइन लिखे हुए हैं पैराग्राफ के अंदर, अगर आप चाहते हैं कि पहला लाइन छोड़ दें, बाकी सब पहला आप छोड़ दें, छोड़ने के बाद जितना लाइन है ना वो सब अपने आप स्पेस छोड़ दे इतना इतना। मान लीजिए पहला लाइन तो पहला लाइन आपका इतना ही रहेगा, इतना बड़ा रहेगा, और बाकी सारा का सारा आपका स्पेस इतना छोड़ देगा पूरा का पूरा सब सब। इसको कहते हैं हम लोग हैंगिंग इंडेंट कहते हैं, इसको हम लोग सेकंड लाइन इंडेंट भी कहते हैं। लेकिन हम लोग सिर्फ करेंगे ना इंडेंट करेंगे पैराग्राफ को तो आपका पूरा पूरा ये भी आपका यहाँ से आ जाएगा, लेकिन करेंगे हैंगिंग इंडेंट तो आपको एक छोड़ के पहला लाइन छोड़ के आपको सारा सारा आपको आपका जो लाइन शिफ्ट कर जाएगा। तो इसके लिए क्या करते हैं हम लोग कंट्रोल प्लस टी यूज़ करते हैं, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं हम लोग। Which memory has BIOS program which help to start computer. कौन सा मेमोरी होता है जो अपने अंदर बायोस प्रोग्राम को रखता है जिसके बाद से ही आपका कंप्यूटर स्टार्ट होता है। तो option number A RAM, option number B ROM, option number C cache memory, या option number D both A and B. इसका आपको हो जाएगा option number B ROM. ROM अपने अंदर रखता है बायोस को, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। अब देखते हैं question number thirty four, a thread. आपका थ्रेड क्या होता है? Option number A is a light weight process where the context switching is high. Option number B is a light weight process where the context switching is low. Option number C is use to speed up page. Option number D none of above. देखिए आपका थ्रेड क्या होता है? थ्रेड होता है आपका एक लाइट वेट प्रोसेस होता है, लेकिन एक ऐसा लाइट वेट प्रोसेस जिसके अंदर कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग बहुत फास्ट होता है। ठीक है, आपका कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग होता क्या चाहिए? मान लीजिए पहले आपका चल रहा है वीडियो, फिर आप लिख भी रहे हैं, तो मतलब कि बहुत तेज़ी से, मतलब इतना तेज़ी में को आपका प्रोसेस को काम चेंज करना ना कि आपको मालूम नहीं चले कि आप एक साथ दो तीन काम हो रहा है, ठीक है। पहले एक कर रहा है, फिर बी, फिर बी छोड़ के फिर एक कर रहा है, फिर ए छोड़ के फिर बी कर रहा है, मतलब कि बहुत फास्ट आपका काम चल रहा है। उसको हम लोग कहते हैं कंसेप्ट स्विचिंग, आपका कंटेक्स्ट स्विचिंग कहते हैं। और थ्रेड क्या होता है, आपका थ्रेड एक लार्ज प्रोसेस है जो अपने अंदर कंटेक्स्ट स्विचिंग को बहुत हाई रखता है। थर्टी फोर का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं thirty five number, in stack data item placed on the stack first is. आपका स्टैक के अंदर अगर आपको डेटा आइटम को प्लेस करना है फर्स्ट पेज पे तो हम लोग किस तरह करेंगे? Option number A the first data item to be removed, option number B the last data item to be removed, option number C given an index zero, option number D none not given as index number. पहले आप जानेंगे स्टैक क्या होता है। देखिए आपका एक स्टैक इस तरह का डेटा टाइप होता है जो अपने अंदर यहाँ पैक रहता है, यहाँ से इनपुट तो होगा लेकिन आपको आउटपुट नहीं होगा। तो मतलब क्या है, मान लीजिए आपका ये पूरा के अंदर मैंने पाँच तीन चार तरह के मैंने डेटा को फिल कर दिया, मान लीजिए मैंने आपको पूरा फिल कर दिया है, एक दो तीन चार। अब इस स्टैक में अंदर कोई डेटा को इंसर्ट करना है तो किस तरह करेंगे, सबसे पहले हम लास्ट आइटम को उसका रिमूव करेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, the last item to be remove. ये आपका लास्ट आइटम है ना, ये नंबर है, इसको रिमूव करेंगे। इसको रिमूव करेंगे तो आपको जगह बनेगा, तब जाके हम लोग इसके अंदर कोई डेटा को डाल सकते हैं, याद रखना है आपको। अब देखते हैं question number thirty six, an executed program of computer system is called. आपका एग्जीक्यूटेड प्रोग्राम को कंप्यूटर सिस्टम के अंदर क्या कहते हैं? Option number A trap, option number B process, option number C program, या ऑप्शन नंबर डी इंटरप्ट। देखिए आपका हम लोग प्रोग्राम क्या होता है, प्रोग्राम होता है आपका, आपका एक मिनट, हम लोगों ने पहले पढ़ा था कि प्रोग्राम अंडर एग्जीक्यूशन हम प्रोसेस कहते हैं। आपका प्रोसेस क्या है, प्रोसेस एक प्रोग्राम है जो कि एग्जीक्यूट हो रहा है। प्रोग्राम एक process is a program under an execution. तो इसीलिए आपको इसका आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स का आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रोसेस हो जाएगा। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं, what is the function of modem. आपका मॉडेम का काम क्या है? Option number A encryption and decryption, option number B convert data to voice, option number C convert analog signal to digital and vice versa, option number D serve as hardware antivirus. इसका आपको हो जाएगा option number C convert analog signal to digital and vice versa. Modem का काम ये है कि क्या करते हैं, एनालॉग से आप कन्वर्ट करेगा डिजिटल में और डिजिटल कन्वर्ट करेगा आपका एनालॉग, आपका एनालॉग में। अब देखते हैं thirty eight number, the tag which allow you to rest other H T M L tag within description is. आपका अच्छा कौन सा टैग है जो अपने अंदर सारे एच टी एम एल टैग को अलाउ करता है ताकि उसमें वो लिख सकते हैं, मतलब कि हम उसमें कह सकते हैं वो आपके तरह का डिस्क्रिप्शन टैग है। Option number A T H tag, option number B T D tag, option number C T R tag, option number D caption tag. आप जो कैप्शन टैग होता है ना वो अलाउ करता है कि अपने अंदर हम दूसरे टैग को लिख सकते हैं, ठीक है। ये एक तरह का आपका डिस्क्रिप्शन टैग भी है, इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं हम लोग।
Multimedia files stored on a remote server are delivered to a client across the network using a technique known as. अगर आपका मल्टीमीडिया फाइल एक सर्वर पे पहुँच रखा हुआ है, उस सर्वर से रखने के बाद हम लोग उसको भेज रहे हैं किसके पास, यूज़र के पास, किसके थ्रू, नेटवर्किंग के थ्रू, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A download, option number B streaming, option number C flowing या ऑप्शन नंबर डी लीकिंग। देखिए अगर मल्टीमीडिया फाइल है जो रखा हुआ है आपका सर्वर पे और सर्वर रखना रखने के बाद आपका वो यूज़र के पास जा रहा है, उसको हम लोग कहते हैं स्ट्रीमिंग कहते हैं। थर्टी नाइन का आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग question number forty, which component is use to compile, debug and execute Java program. इन सब में से कौन सा कंपोनेंट है जो जावा प्रोग्राम को कंपाइल भी करता है, डीबग करता है और एग्जीक्यूट करता है? Option number A J V M, Java virtual machine, option number B J D K, option number C J I T या option number D J R E. देखिए फोर्टी का आपको जो option number B J D K, Java development जो होता है किट होता है, ये क्या करता है आपका J D K, J D K की हेल्प से आपका कंपाइल भी होता है, डीबग भी होता है और आपका एग्जीक्यूट भी होता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं हम लोग, which component is responsible to run Java program. इन सब में से कौन से कंपोनेंट की वजह से आपका जावा प्रोग्राम रन करता है? Option number A J V M, option number B J D K, option number C J I T या option number D J R E. आपका जो जे आर ई होता है ना, जावा रन टाइम एनवायरनमेंट, ये रिस्पॉन्सिबल है जावा के प्रोग्राम को रन करने के लिए। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं forty two number, the rate at which scanning is repeated in C R T is called. इस रेट से आपका स्कैनिंग रिपीट होता है सी आर टी के अंदर, उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A refresh rate, option number B resolution, option number C pitch या ऑप्शन नंबर डी बैंडविड्थ। हम लोग उसके रिफ्रेश, हम लोग कहते हैं उसको रिफ्रेश रेट कहते हैं, उसके रेट को जो आपका स्कैनिंग में काम आता है उसको कहते हैं रिफ्रेश रेट। आपको बताना है कि सी आर टी का फुल फॉर्म क्या होता है, आप कमेंट बॉक्स में बताएं। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं हम लोग, cache memory works on which principle. आप जो कैच मेमोरी है वो कौन से प्रिंसिपल पर काम करता है? ऑप्शन नंबर है locality of data, option number B locality of reference, option number C locality of memory या option number D both A and B. इसका आपको हो जाएगा option number B locality of reference. आप कैच मेमोरी किस भी काम करता है, लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस में काम करता है। ये क्या होता है आपका, एक खास मेमोरी को बार बार सेट ऑफ मेमोरी को एक्सेस करते रहना, इसको हम कहते हैं लोकेलिटी ऑफ रेफरेंस। अब देखते हैं forty four number, base tag is design to appear only between. आपका जो होता है बेस टैग वो आपका कहाँ हम लोग उसको लिखते हैं, वो कहाँ अपीयर करता है? ऑप्शन नंबर है हेड टैग के अंदर, option number B title tag में, option number C body tag में या option number D form tag में। आपका जो काम करता है बेस टैग वो काम करता है हेड टैग के अंदर। तो फोर्टी फोर का हो, आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, ईथरनेट यूजेज, आपका जो होता है ईथरनेट वो क्या यूज़ करता है? Option number A bus topology, option number B ring topology, option number C mesh topology या option number D all of the above. आपका जो होता है ईथरनेट वो यूज़ करता है आपका बस टोपोलॉजी। फोर्टी फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं forty six number, which of the following is not a combinational circuit. इन सब में से कौन आपका कम्बिनेशनल सर्किट नहीं है? Option number A adder, option number B subtractor, option number C multiplexer, option number D counter. आपका एडर है, सबट्रैक्टर है, मल्टीप्लेक्सर है, ये तीनों का तीनों आपका क्या है कम्बिनेशनल सर्किट है, लेकिन आपका काउंटर नहीं है, इसीलिए इसका हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं forty seven number, operating system maintain the the page table for. आपका जो ओएस होता है जब वो बनाता है पेज टेबल बनाता है तो वो किसके लिए बनाता है? Option number A for each instruction, option number B for each thread, option number C for each process, या option number D for each address. Forty seven का आपको हो जाएगा option number C for each process. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं हम लोग, fastest memory in computer. Option number A cache memory, option number B virtual memory, option number C primary memory, या ऑप्शन नंबर डी रजिस्टर। देखिए इसका जो आंसर है ना ये बहुत कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत जगह आपको मिलेगा कि कैच मेमोरी फास्टेस्ट है कंप्यूटर के अंदर, बहुत जगह मिलेगा आपको रजिस्टर मेमोरी फास्टेस्ट है। मान लीजिए अगर ऑप्शन में कैच नहीं दिया रहा है, आपको रजिस्टर मारना है, रजिस्टर नहीं दिया रहा है कैच मारना है। आपका जो रियलिटी में होता है सबसे फास्ट वो आपका रजिस्टर होता है, उसके बाद कैच होता है, ठीक है। लेकिन आपको अगर एग्जाम में पूछ दे तो आप कोशिश करें आपको कैच मारने का, लेकिन एक्चुअली में सबसे फास्ट क्या होता है वो रजिस्टर ही होता है, सबसे फास्ट होता है। लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन सेट करता है ना वो कैच को ही फास्ट मानता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं हम लोग, सिंगल और group of attribute which uniquely identify each record is called. आपका सिंगल और ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट जो आपको एक एक रिकॉर्ड को यूनिकली आइडेंटिफाई करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A redundancy, option number B inconsistency, option number C keys, या ऑप्शन नंबर डी एटॉमिसिटी। देखिए आपको जो कीज होता है ना ये करता है आपको, ये आपको सिंगल है या फिर ग्रुप में ये आपको आइडेंटिफाई करता है यूनिकली रिकॉर्ड को, ठीक है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं fifty number, the Boolean expression for the sum of two variables X and Y resulted by half adder is. मतलब क्या, अगर हम लोग एक्स और वाई को दो अलग अलग आपका वेरिएबल है उसको हम लोग अगर हाफ एडर में कॉम्बिनेशन कंबाइन करेंगे तो उसका एक्सप्रेशन क्या निकलेगा? Option number A X dot Y, option number B X Y, option number C X XOR Y, option number D X plus Y. आपका जो एक्स जॉर वाई है ना ये आपका हाफ एडर का एक क्या है आपका एक्सप्रेशन है। अब देखते हैं हम लोग fifty one number, In EPROM data is deleted by, आपका ईपीरोम में जो डेटा होता है उसको हम लोग डिलीट कैसे करते हैं? Option number A visible light से, option number B ultra violet light से, option number C infrared light से, या ऑप्शन नंबर डी इलेक्ट्रिकली। अगर आपका ईपीरोम रहेगा ना तो हम लोग अल्ट्रा वायलेट लाइट से हम लोग डिलीट करते हैं, और आपका अगर डबल ईपीरोम रहेगा तो हम लोग उसको इलेक्ट्रिकली हम लोग डिलीट करेंगे। तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं fifty two number, shortcut keys to open font window in Microsoft Word is. Microsoft Word के अंदर अगर हम लोग क्या करना है, फॉन्ट विंडो को ओपन करना है, तो हम लोग कौन सा की यूज़ करेंगे? Option number A control plus L, option number B control plus E, option number C control plus D, या option number D control plus F. मैंने जो आपको पहले ये जब मैं, मैं, जब मैं पढ़ा रहा था माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, उस टाइम में मैंने क्या बोला था, मैंने आपको इसका आंसर बताया था गलत। मैंने आपको बोला था कंट्रोल प्लस ई काम करता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, लेकिन कंट्रोल प्लस ई के हेल्प से हम लोग अलाइनमेंट करते हैं, सेंटर, सेंटर अलाइनमेंट यूज़ करते हैं। लेकिन अगर हमको ओपन करना है फॉन्ट विंडो को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर, तो हम लोग हम ओपन करेंगे with help of control plus D. तो फिर टू का हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री देखते हैं हम लोग। Shortcut keys to increase size of word letter in Microsoft Word is. अगर हमको साइज बढ़ाना है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में तो हम लोग किसके हेल्प से बढ़ा सकते हैं? Option number A control plus big bracket, option number B control plus C plus greater sign, option number C control plus big bracket, वो लेकिन वो आपका राइट साइड आप मुड़ रहेगा। Option number D both A and B. देखिए आपका जो ए है ना और आपका बी है, इस दोनों के हेल्प से हम लोग साइज को बढ़ा सकते हैं। सिलेक्ट कीजिए, सिलेक्ट करने के बाद वर्ड को सिलेक्ट कीजिए, टेक्स्ट को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद हम लोग कंट्रोल प्लस प्रेस करेंगे, control plus C plus greater sign का सिंबल, आपका वर्ड का आपका साइज बढ़ता रहेगा। इसका आपको हो जाएगा बोथ ए एंड बी। अब देखते हैं fifty four number, what problem is solve by Dijkstra Bankers algorithm. Dijkstra Banker algorithm से हम लोग कौन सा प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं? Option number A mutual exclusion, option number B deadlock recovery, option number C deadlock avoidance, या option number D cache coherence. देखिए अगर डेडलॉक होता है ना, डेडलॉक से बचने का तीन तरीका है। डेडलॉक रिकवरी होता है, डेडलॉक अवॉइडेंस होता है, और आपका एक और, एक और होता है, एक और होता है आपका, तीन तरीका होता है, ठीक है। उस तीन तरीके में है ना आपका डिक्स्ट्रा बैंकर एल्गोरिथम है, ये क्या करता है आपका, ये आपका डेडलॉक अवॉइड करता है। अगर आपका अवॉइड करेगा तो आपको नहीं हो पाएगा। तीसरा का नाम याद आ गया डेडलॉक प्रिवेंशन। डेडलॉक प्रिवेंशन होता है, डेडलॉक रिकवरी होता है और डेडलॉक अवॉइडेंस होता है। इस तीनों खेल से हम लोग डेडलॉक से कंडीशन से बच सकते हैं। तो आपका जो डिक्स्ट्रा बैंकर एल्गोरिथम होता है वो किस पे काम करता है, वो आपको, वो आपको डेडलॉक अवॉइड करने की कोशिश करता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर हम लोग फिफ्टी फाइव देखते हैं। Which of the following, which of the data type has the size that is variable. आपका इन सब में से कौन सा डेटा टाइप है जिसका साइज वेरिएबल हो, जिसका साइज जो है वो वैरी करता रहता है। Option number A int, Option number B struct, option number C float, या ऑप्शन नंबर डी डबल। आपका जो इंटीजर है, फ्लोट है, डबल है, कैरेक्टर है, ये सब का सबका साइज फिक्स रहता है। लेकिन आपका स्ट्रक्चर रहेगा ना, स्ट्रक्चर है, इनम रहेगा, तो आपको साइज करता रहेगा वेरी, इसीलिए इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं question number 56, a single transistor can be used to build which of the following digital gate. आपको जो होता है सिंगल ट्रांजिस्टर, वो इन सब में से कौन सा गेट बना सकता है? Option number A AND gate, option number B OR gate, option number C NOT gate, option number D NAND gate. आपको सिंगल आपका जो होता है ना ट्रांजिस्टर, इसको हम लोग एज ए स्विच यूज़ कर सकते हैं, मतलब कि इसको ऑन कर सकते हैं और इसको ऑफ कर सकते हैं। ये एज ए स्विच काम करता है ट्रांजिस्टर। तो स्विच में क्या होता है, ऑन होता है और ऑफ होता है। अब मतलब क्या आपका, ये आपको जो होता है नॉट गेट, जो आपको वन ज़ीरो होता है, इस पर ये आपको काम कर सकता है, क्योंकि नॉट गेट क्या होता है आपका, वन का ज़ीरो हो जाएगा और ज़ीरो का वन हो जाएगा, मतलब कि आपको क्या एक वन होता है एक ज़ीरो होता है। तो आपके इसमें क्या होता है, एक ऑन होता है ऑफ होता है, तो ये दोनों आपका एक दूसरे पे काम कर सकता है। अब देखते हैं fifty seven number, WiFi uses. आपका जो होता है वाईफाई, वो कौन तरह का, वो क्या यूज़ करता है? Option number A optical fibre, option number B phase line, option number C sound waves, option number D radio waves. आपका जो होता है वाईफाई, वो हम लोग यूज़ करता है, आपका रेडियो वेव्स को यूज़ करता है, इसलिए इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं fifty eight number, which of the term related with stack. इन सब में से कौन सा टर्म है जिसका रिलेशन किससे, स्टैक से है? Option number A top, option number B pop, option number C push. ये तीनों का तीनों फंक्शन है। Option number D all of these. तो आपका तीन जो फंक्शन है, ये तीनों फंक्शन में से कौन सा फंक्शन ऐसा है जिसका रिलेशन आपका स्टैक से है? तो इसका आपको हो जाएगा option number D all of these. आपका जो टॉप होता है ना फंक्शन, ये बताता है आपका कि टॉप पोजीशन पे आपका कौन सा डेटा है। आपका जो पॉप होता है, पॉप सेल्फ से हम क्या करते हैं, पॉप सेल्फ से हम लोग डिलीट करते हैं, और अगर जो पुश होता है, पुश के लिए हम लोग इंसर्ट करते हैं, इसीलिए इसका, इसका हो जाएगा आपको ऑल ऑफ दीज. अब देखते हैं हम question number fifty nine, which of the following language is a procedural language. इन सब में से कौन सा लैंग्वेज को हम लोग कहते हैं procedural language? Option number A domain relational calculus, option number B tuple relational calculus, option number C relational algebra, या option number D query language. इसका आपको जो option number C relational algebra क्या कहते हैं हम लोग, प्रोसीड्यूरल लैंग्वेज कहते हैं। अब देखते हैं हम लोग sixty number, a smaller version of an image is called. आपके इमेज का स्मॉलर वर्जन को हम लोग क्या कहते हैं? Option number A clip art, option number B bit map, Option number C portable network graphics, option number D thumbnail. अगर आपका मोबाइल में चेक कर आप जाते होंगे आपका कैमरा के फाइल में तो देखते होंगे थंबनेल नाम का एक फोल्डर बन चुका है। उसके अंदर क्या होता है, आपका जो इमेज फोटो खींचते हैं ना, आपका सेम इमेज उसमें रहता है, लेकिन क्या होता है उसका साइज और क्वालिटी कम हो जाता है, उसको हम कहते हैं थंबनेल कहते हैं। तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी थंबनेल क्या होता है, स्मॉलर वर्जन ऑफ इमेज होता है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 61 देखते हैं हम लोग। Dash is the first non comment statement in file. आपको इन सब में से कौन सा आपको पहला नॉन कमेंट स्टेटमेंट है जावा के अंदर? Option number A method, option number B class, option number C object, या ऑप्शन नंबर डी पैकेज। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पैकेज। जो पैकेज क्या होता है, पैकेज एक पहला नॉन कमेंट स्टेटमेंट है जावा के अंदर। अब देखते हैं हम लोग question number 62, who is the father of C language. C language को किसने लिखा था? Option number A Bjarne Stroustrup, option number B James Gosling, option number C Dennis Ritchie, option number D D E F Codd. मैं आपको एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ लैंग्वेज लिखा रहेगा और लैंग्वेज का फादर लिखा रहेगा, ताकि आपको एग्जाम में आसानी पड़ जाए, क्योंकि हो सकता है आपको एक दो क्वेश्चन पूछ दे इसका, तो इस-, इसलिए मैं एक आप वीडियो लेकर आऊँगा, सेपरेट वीडियो इसका। तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी डेनिस रिची। डेनिस रिची ने बनाया था आपका सी लैंग्वेज को, ब्यार्ने स्ट्रॉस्ट्रप ने बनाया था आपका सी प्लस प्लस को, जी आपको बनाया था जेम्स गॉसलिंग बनाया था जावा को बनाया था, ये सब आपको याद रखना है। अब देखते हैं 63 नंबर देखते हैं हम लोग। Physical memory is broken into fix size block called. आपका होता है फिजिकल मेमोरी, उसको हम लोग तोड़ते हैं और इस तरह तोड़ते हैं ना कि आपका हर ब्लॉक का साइज बराबर रहता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A frame, option number B page, option number C backing store, या option number D none of the mention. इसका आपको जो ऑप्शन नंबर ए फ्रेम, उसको हम लोग फ्रेम कहते हैं। अब देखते हैं 64 number, when an A S P X page is requested from the web server the output will be renamed to browser in the following format. अगर आपका ए एस पी पेज होता है वो रिक्वेस्ट करता है वेब सर्वर पे, तो आपका जो आउटपुट शो करता है ब्राउजर पे वो कौन से फॉर्म, फॉर्मेट में शो करता है? Option number A H T M L में, option number B X M L में, option number C W M L में, या option number D J S P में। तो आपका, आपका एच टी एम एल में शो करता है आपका वेब सर्वर पे, आपका ब्रा-, आपका जो ब्राउजर पे शो करता है एच टी एम एल में शो करता है आपका, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 65 देखते हैं। Shortcut keys to move cursor in document in Microsoft Word. अगर वर्ड के अंदर हम लोग चाहते हैं कि आपका जो कर्सर है वो आपका लास्ट पोजीशन पहुंच जाए, तो किसके हेल्प से काम कर सकते हैं हम लोग? Option number A control plus home, option number B control plus end, option number C control plus back space, या option number D control plus space bar. इसका आपको हो जाएगा option number B control plus end. अब देखते हैं question number 66, सी लैंग्वेज डेवलप्ड एट, आपका जो है सी लैंग्वेज वो कहाँ बनाया गया था? Option number A A T and T Bell Laboratory of U S A in 1972, option number B A T and T Bell Laboratory of U S A in 1970, option number C Sun Micro System in 1973, option number D Cambridge University in 1972। और सी लैंग्वेज बनाया गया था वो A T and T lab के अंदर बनाया गया था और ये बनाया गया था आपको उन्नीस सौ बहत्तर में। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, वो नाइनटीन सेवेंटी टू बनाया गया था, ठीक है। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन देखते हैं हम लोग। Which component is responsible for converting byte code into machine specific code. आपको इन सब में से कौन सा सॉफ्टवेयर, कौन सा कंपोनेंट है जो आपको बाइट कोड को मशीन कोड में कन्वर्ट करता है? Option number A J V M, option number B J D K, option number C J I T, जो option number D J R E. इसका आपको जो option number A J V M जो आपका होता है जावा वर्चुअल मशीन, वही कन्वर्ट करता है आपको बाइट कोड को मशीन कोड में, तो इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं question number sixty eight, which generation based on V L S I microprocessor. इन सब में से कौन सा आपको जनरेशन आपको, आप इन सब में से कौन सा माइक्रो, कौन सा जनरेशन में आपका V L S I microprocessor लगता है? Option number A first generation, option number B second generation, option number C third generation, या option number D fourth generation. इसका आपको जो option number D fourth generation. अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आज का सिक्सटी नाइन देखते हैं हम लोग। Dash is pass to a method by use of call of reference. आपका कॉल ऑफ रेफरेंस के अंदर कौन सा मेथड को हम लोग पास करते हैं? Option number A object, option number B variable, option number C operator, या ऑप्शन नंबर डी इंटीजर। इसका आपको हो जाएगा option number A object. Call by reference में आपका ऑब्जेक्ट पास करता है और कॉल बाय वैल्यू में आपका वेरिएबल पास करता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर, which of the tag is use to create a number list. इन सब में से कौन सा टैग है जो आपको नंबर लिस्ट को बनाने में हेल्प करता है? Option number A L I tag, option number B O L tag, option number C L I N O L tag, या option number D none of these. देखिए अगर आप चाहते हैं कि नंबर लिस्ट बनाना, नंबर लिस्ट बने या फिर आपका ए बी बने, आपका रोमन नंबर में आए, तो वो सब का सब आता है आपका ओ एल लिस्ट के अंदर, मतलब क्या ऑर्डर्ड लिस्ट के अंदर। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं सेवेंटी वन नंबर देखते हैं। Image included in many software titles और कॉल। आपका बहुत सारा सॉफ्टवेयर में है ना, इमेज को हम लोग ऐड करते हैं तो ऐड करने से पहले उसमें एक टाइटल लिखा होता है जिसके बाद हम लोग इमेज को ऐड कर सकते हैं। तो option number A clip art, option number B J P G files, option number C popup, या option number D dot T I F F files. तो इसका आपको जो ऑप्शन नंबर है आपको देखिएगा वो जगह लिखा रहेगा क्लिप आर्ट लिखा रहेगा, ताकि उसकी हेल्प से हम लोग आपको इमेज को ऐड कर सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग seventy two number, relational database consist of और कलेक्शन ऑफ। आपका जो होता है डेटाबेस जो होता है वो किससे बनता है, वो किस चीज़ का कलेक्शन है? ऑप्शन नंबर ए रिकॉर्ड का कलेक्शन है, ऑप्शन नंबर बी वो फील्ड का कनेक्शन है, ऑप्शन नंबर सी वो रिकॉर्ड्स का कनेक्शन है, जो ऑप्शन नंबर डी वो टेबल का कनेक्शन है। देखिए इसका आपको जो ऑप्शन नंबर डी आपका डेटा होता है, जो डेटाबेस होता है आपका वो टेबल्स का कनेक्शन आपका कलेक्शन है। अब देखते हैं seventy three number, banks ATM facility is an example of what. आपका जो बैंक एटीएम है वो किसके एग्जाम्पल है? ऑप्शन नंबर ए लैन का, ऑप्शन नंबर बी वैन का, option number C mix networking का, जो option number D multipurpose networking का। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर बी वैन, वो एक तरह का वैन के एग्जाम्पल है। अब देखते हैं twenty four number, the process of sub dividing a computer program into separate sub program is known as. अगर हम लोग एक प्रोग्राम को तोड़ते हैं सब प्रोग्राम के अंदर तो हम उसको क्या कहते हैं? Option number A modular programming, option number B event driven programming, option number C object based programming, या option number D object oriented programming. इसको हम लोग कहते हैं मॉडुलर प्रोग्रामिंग। अगर एक प्रोग्राम को लिखे हुए हैं उसको हम लोग तोड़ते हैं, डिवाइड करते हैं तो। अब देखते हैं हम लोग seventy five number, D mux can be use to construct. आपका डी मक्स के हेल्प से हम लोग क्या बना सकते हैं? Option number A counter, option number B shift register, option number C combinational circuit, या ऑप्शन नंबर डी डिस्प्ले। आपका डी मक्स और मक्स के हेल्प से हम लोग मतलब कि डी मल्टी आपका मक्स और मक्स के हेल्प से हम लोग कम्बिनेशनल सर्किट बना सकते हैं। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं seventy six number, a process of operating system for execution need. आपको एक, आपको एक प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए क्या चाहिए? Option number A throughput, option number B timers, option number C resource, या option number D both A and B. किसी भी प्रोसेस को एग्जीक्यूट करने के लिए ओएस के अंदर रिसोर्स चाहिए होता है। इसका आपको जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं सेवेंटी सेवन नंबर देखते हैं, the text inside the text area tag work like. आपका जो टेक्स्ट एरिया टैग है वो किस तरह काम करता है? Option number A formatted text की तरह, ऑप्शन नंबर बी आपका टी टैग की तरह, option number C P R A formatted text की तरह, या option number D none of these. आपका टेक्स्ट एरिया टैग है ना जिसके अंदर हम लोग एड्रेस लिखते हैं हम लोग, वो वो काम करता है पी आर ए टैग की तरह। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी। अब देखते हैं seventy eight number, that generation of computers started with vacuum tubes and valves at the basic component. अब कौन जनरेशन कंप्यूटर में हम लोग क्या यूज़ करते थे? वैक्यूम ट्यूब्स और वाल्व्स को। तो option number A first generation में, option number B second generation में, option number C third generation में, तो option number D fourth generation में। तो हम लोग फर्स्ट जनरेशन के अंदर वैक्यूम ट्यूब्स यूज़ करते थे और वाल्व्स, वाल्व्स यूज़ करते थे, वो याद रखना है। अब देखते हैं seventy nine number, C language was primarily developed as. आप जब फर्स्ट टाइम में सी लैंग्वेज बनाया गया था तो किस लिए बनाया गया था?
Option number A system programming language के लिए, option number B general purpose language के लिए, option number C data processing language के लिए, या option number D none of the above. इसका आपको जो option number A system programming language के लिए बनाया गया था। अब देखते हैं अस्सी number, process of inserting an element in stack is called. अगर एक स्टैक के अंदर हम लोग एक एलिमेंट इंसर्ट कर रहे हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं? Option number A create, option number B push, option number C evaluate, option number D pop. अगर किसी भी एलिमेंट को हम लोग इंसर्ट करना है तो हमें उसे पुश करना पड़ेगा। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पुश। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 81 देखते हैं। 81 क्या कहता है आपका, shortcut keys to reset default font in Microsoft Word is. अगर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर हम चाहते हैं आपको जो वर्ड लिखा हुआ है, टेक्स्ट लिखा हुआ है, उसको रीसेट कर दें, मतलब कि उसका जो आपका फॉन्ट को और साइज को रीसेट कर दें, तो किसके लिए काम कर सकते हैं हम लोग? Option number A control plus alt, option number B control plus space bar, option number C control plus tab, option number D control plus delete. हम लोग आपको उसको रीसेट करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं कंट्रोल प्लस स्पेस बार। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखते हैं eighty two number, a package is a collection of what? Option number A classes, option B interface, option number C both A and B, option number D method. आपका जो पैकेज होता है ना वो क्लासेस का और इंटरफेसेस का कलेक्शन होता है, तो 82 का हो जाएगा आपको option number C both A and B. अब देखते हैं हम लोग 83 नंबर देखते हैं, working with WAN generally involve. और हम लोग वैन में काम कर रहे हैं, वैन मतलब कि हम लोग वाइड एरिया नेटवर्क में हम लोग काम कर रहे हैं, तो किस तरह काम होता है? Option number A telephonic lines में, ऑप्शन नंबर बी माइक्रोवेव्स में, ऑप्शन नंबर सी सैटेलाइट में, या option number D all of these. आपका वैन में काम होता है और उसका हो जाएगा आपको ऑल ऑफ these हो जाएगा। टेलीफोन लाइन्स में, माइक्रोवेव्स में, सैटेलाइट में, हम लोग हर जगह यूज़ करते हैं वैन को। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं हम लोग, how many full adders are required to construct M bit parallel adder. अगर हमको एम बिट का पैरेलल एडर बनाना है तो हम लोग को कितना बिट का चाहिए हम लोग को? Option number A M by two bit चाहिए, option number B M bit चाहिए, option number C M minus N bit चाहिए, या option number D M plus one bit चाहिए। हम लोग एम माइनस वन बिट के लिए हम लोग एम बिट पैरेलल एडर बना सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग 85 नंबर देखते हैं, what are the two techniques, two streaming technique. इन सब में से कौन सा आपको दो स्ट्रीमिंग टेक्निक है? Option number A progressive download and real time sharing streaming, option number B regular download and real time streaming, option number C real time and virtual time streaming, या option number D virtual time streaming. तो 85 का हो जाएगा option number A progressive download and real time streaming, दो एग्जाम्पल आपका स्ट्रीमिंग करने का। अब देखते हैं हम लोग 86 number, shortcut keys to activate thesaurus in Microsoft Word is. Microsoft Word के अंदर अगर हमको ऑन करना है थेसॉरस को तो हम लोग कौन सा की यूज़ करेंगे? Option number A control plus F seven, option number B shift plus F seven, option number C alt plus F seven, या option number D control plus shift plus F seven.
इसका आपको हो जाएगा option number B shift plus F seven से हम लोग क्या करते हैं, थेसारोस को ऑन करते हैं। लेकिन अगर यूज़ करें सिर्फ एफ सेवन तो इसके हेल्प से आपका स्पेल चेकिंग होता है, आप गलत लिखे हुए सही लिखे हुए हैं। अब देखते हैं हम eighty seven number, for each attribute of relation there is a set of primitive values are called. Option number A domain, option number B relation, option number C set या ऑप्शन नंबर डी स्कीमा। आपको हर अलग अलग एट्रीब्यूट के लिए एक खास वैल्यू दिया रहता है आपको, उस वैल्यू को हम लोग कहते हैं डोमेन कहते हैं, डोमेन ऑफ एट्रीब्यूट कहते हैं हम लोग उसको। अब देखते हैं eight number, that is one of the primitive scheduling algorithm. इन सब में से कौन सा आपका प्रिमिटिव एल्गोरिदम है? प्रिमिटिव क्या होता है जो हम रोक सकते हैं, मतलब प्रिमिटिव मतलब जो आपको एक काम कर रहे हैं उस काम के बीच में रोक सकते हैं, रोक के हम लोग नया प्रोसेस को इंसर्ट कर सकते हैं, उसको हम लोग कहते हैं प्रिमिटिव कहते हैं। Option number A shortest job first, option number B round robin, option number C priority based, या option number D shortest job first. Eighty eight का हो जाएगा आपको option number A shortest job first, ये हम इसको चाहें तो रोक सकते हैं, लेकिन राउंड रॉबिन को, प्रायोरिटी को, शॉर्टेज जॉब फर्स्ट को, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व को हम लोग रोक नहीं सकते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं हम लोग 89 देखते हैं हम लोग, process of removing an element from stack is called. अगर एक स्टैक के अंदर से हम लोग कोई भी रिमूव कर रहे हैं डेटा को, हम लोग उसको क्या कहते हैं? Option number A create, option number B push, option number D evaluation या ऑप्शन नंबर डी पॉप। हम लोग पॉप के हेल्प से हम लोग डिलीट करते हैं। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखते हैं 90 number, M I P H stand for. आपको बताना है कि एम आई पी एच का फुल फॉर्म क्या होता है। Option number A mandatory instruction per second, option number B millions of instruction per second, option number C most of instruction per second या option number D many instruction per second. इसका आपको जो option number B millions of instruction per second, ये आपका इंपॉर्टेंट फुल फॉर्म है। अब आगे बढ़ देखते हैं हम लोग 91 number, what is an email attachment. आपका ईमेल अटैचमेंट क्या होता है? Option number A a receipt sent by the recipient, option number B a separate document from another program sent along with an email message, option number C a malicious parasite that feed off your message and destroy the content, जो option number D a list of CC और बीसीसी रिसिपेंट। आपका ईमेल क्या होता है, आपका अटैचमेंट क्या होता है? अटैचमेंट एक खास तरह का आपको क्या होता है, डॉक्यूमेंट होता है जिसको हम लोग अटैच करते हैं ईमेल के साथ। इसका आपको जो option number B a separate document from another program sent along with an email message. अब देखते हैं 92 number, what is the correct H T M L for adding a background colour. इन सब में से कौन सा सिंटेक्स सही होगा अगर हमको बैकग्राउंड कलर में कोई कलर सेट करना है तो? Option number A B C या डी। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी बॉडी को बीजी कलर इक्वल येलो, इसके लिए क्या कर सकते हैं आप जो बॉडी का है कलर हम लोग येलो कर सकते हैं। अब देखते हैं हम लोग नाइन्टी वन, नाइन्टी थ्री देखते हैं हम लोग।
द सी कोड फॉर, आपका जी आपका कोड लिखा हुआ है, आपका फॉर लूप के अंदर दो अलग अलग दो कॉलम है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, कौन सा आपको लूप है? ऑप्शन नंबर है ordinary loop, option number B finite loop, option number C infinite loop, या option number D none of these. इस लूप को कहते हैं हम लोग फाइनाइट, इनफाइनाइट लूप कहते हैं हम लोग। इसको रोकने के लिए हम लोग ब्रेक यूज़ करते हैं, ये आपका इनफाइनाइट लूप है। अब देखते हैं ninety four number, which one is the smallest unit in Microsoft Excel. Microsoft Excel में स्मॉलेस्ट यूनिट को हम क्या कहते हैं? Option number A row, option number B column, option number C cell, is option number D none of these. Smallest unit को हम लोग कहते हैं सेल कहते हैं। अब देखते हैं हम लोग 95 नंबर देखते हैं हम लोग। The a light sensitive device that convert drawing, printed text और other image into digital form is. आपका ऐसा कौन सा डिवाइड है, डिवाइस है जो आपको ड्राइंग को, जो आपको प्रिंटेड टेक्स्ट को, इमेज को डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। तो option number A keyboard, B plotter, C scanner और डी ओ एम आर। आपको बताना है कमेंट बॉक्स के अंदर कि ओ एम आर का फुल फॉर्म क्या होता है। इसका आपका आंसर हो जाएगा स्कैनर। स्कैनर आपके इमेज को, आपके फोटो को क्या करता है, आपका डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है। अब देखते हैं ninety six number, what is a shell script. आपका सेल स्क्रिप्ट क्या होता है? Option number A group of command, option number B a file containing special symbol, option number C group of instruction, या option number D a file containing a series of command. देखिए आपका सेल स्क्रिप्ट क्या कहते हैं हम लोग, सेल स्क्रिप्ट क्या है, आपके एक फाइल है जिसके अंदर बहुत सारा कमांड पहले से आपको सेव रहता है। इसका आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 97 देखते हैं। Default font in Microsoft Excel. Excel बोलिए आप, वर्ड बोलिए या पावर पॉइंट बोलिए, आपका बाय डिफ़ॉल्ट फॉन्ट क्या होता है और आपका साइज क्या होता है। Option number A Callisto, option number B Calibri, option number C Arial या ऑप्शन नंबर डी कैंडेरा। आपको डिफ़ॉल्ट जो फॉन्ट होता है उसका नाम है कैलिबरी और जो साइज होता है वो साइज होता है इलेवन, इलेवन साइज होता है उसका। अब देखते हैं ninety eight number, which of the which is the only function for all C program content. इन सब में से कौन सा फंक्शन है जो सारे के सारे सी प्रोग्राम के अंदर होता है? Option number A start function, option number B system function, option number C get C H function, जो option number D none of these. इसका आपको जो option number D none of these, इन सब में से कोई ऐसा फंक्शन नहीं है जो आपको सारे के सारे सी लैंग्वेज के अंदर रहता है। अब देखते हैं question number 99, database dash which is a logical part of database and database dash which is a snapshot of database data in the database. Option number A instance और schema, option number B relation और schema, option number C relation और डोमेन, या ऑप्शन नंबर डी स्कीमा और इंस्टेंस। आपका जो लॉजिकल पार्ट होता है ना स्कीमा, आपका जो लॉजिकल पार्ट होता है डीबीएमएस के अंदर, उसको हम कहते हैं स्कीमा कहते हैं। और उस लॉजिकल पार्ट में जो एट पार्टिकुलर टाइम पे जो आपको डेटा सेव रहता है उस डेटा को हम कहते हैं इंस्टेंस कहते हैं। इसीलिए इसका हो, आपको हो जाएगा option number D schema and instance. अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर आज का 100 नंबर, What is the full form of COBOL? अगर बताना है कि कोबोल का फुल फॉर्म क्या होता है। Option number A computer and business language, option number B computer and business basic operation language, option number C common business oriented language, option number D common business और आपका ऑर्गेनाइज्ड लैंग्वेज। इसका आपको जो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज, ये आपका कोबोल का फुल फॉर्म है। आज की वीडियो खत्म होता है मेरा, लेकिन एक क्वेश्चन आपके लिए, इस क्वेश्चन टेस्ट हो गया, लेकिन ये क्वेश्चन आपके लिए आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स के अंदर। क्वेश्चन क्या है आपका, which protocol provides email facility among different host. बताना है आपको इन सब में से कौन सा प्रोटोकॉल है जो आपको ईमेल के अंदर काम आता है। Option number A F T P, option number B S M T P, option number C telnet, या option number D S N M P. अगर बताना है इन सब में से कौन सा प्रोटोकॉल है जो आपको काम आता है आपको ईमेल के अंदर, और जो भी काम आता है उसका फुल फॉर्म आपको साथ में बताना है। तो ये आपका होमवर्क है। आज का मेरी वीडियो खत्म होता है, तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर आपको इस वीडियो क्वेश्चन का पीडीएफ चाहिए तो आपको मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना पड़ेगा। Thank you very much.